हेलो गाइस, आज हम आपको CBSE class 12th applied maths में ML Bhargava बुक की एक्सरसाइज नंबर 1.1 के पहले चार क्वेश्चन करवाएंगे। बेसिकली modulo arithmetic के क्वेश्चन है, तो बिल्कुल आसान है यार। अगर आपने हमारा ये वाला बेसिक वीडियो देख लिया है ना, तो शानदार जानदार तरीके से कोई भी लेवल का क्वेश्चन आप उड़ा सकते हैं। तो आइए आपको फटाफट तेजी में करवाते हैं, ठीक है, फटाफट तेजी में करवाते हैं। लेटेस्ट एडिशन आपको करवा रहे हैं, ठीक है, लेटेस्ट एडिशन की एक्सरसाइज नंबर 1.1 का पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा क्वेश्चन, ठीक है भाई। ओके मेरे दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि बुक आपने परचेस करी हुई है। अगर नहीं करी है तो लेटेस्ट बुक का लेटेस्ट लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाकर के परचेस कर लो। आइए फटाफट तेजी में चालू करेंगे क्वेश्चन नंबर 1, ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर 1, क्वेश्चन नंबर 1 में कहते हैं इवेल्युएट द फॉलोइंग। बेसिकली आपको इवेल्युएट करना है, तो क्या क्या इवेल्युएट करना है, सबसे पहले आपको बताना है 22 मोड 4 क्या होगा। देखते ही क्वेश्चन खत्म है मेरे दोस्तों, देखते ही क्वेश्चन खत्म है। 22 को 4 के टेबल पे डिवाइड करना है, रिमाइंडर बताना है। तो 5 पे डिवाइड होगा, 4 5 जो 20, 2 रिमाइंडर होगा, खेल खत्म हो गया, ठीक है भाई। आंसर कितना आएगा? आंसर इसका आएगा भैया ओनली ओनली 2। अगर कोई बच्चा कहता है कि सर बेसिक से करो, तो भाई ऐसे डिवाइड करके दिखा दो। 4 को 22 से डिवाइड करेंगे, 4 5 या 20, माइनस करेंगे 2 रिमाइंडर आ गया, क्वेश्चन खत्म हो गया। आगे बढ़ेंगे, ठीक है, आगे बढ़ेंगे, सेकंड पार्ट करेंगे। सेकंड पार्ट कहते हैं 35 मोड 7 बताइए। अरे भैया क्या ही क्वेश्चन है, 35 मोड 7, 35 7 का कंप्लीट मल्टीपल है, 0 रिमाइंडर। बेसिक से 35 को 7 पे डिवाइड करेंगे, 7 5 या 35, माइनस करने पे 0 आंसर, खेल खत्म हो गया। आगे बढ़ेंगे तेजी में रफ्तार में, तीसरा पार्ट करेंगे इसका। तीसरा पार्ट कहता है माइनस का 15 मोड 2 बताइए। भाई नेगेटिव वैल्यू <clears throat> को डिवाइड करके रिमाइंडर बताना है, नेगेटिव वैल्यू को डिवाइड करके रिमाइंडर बताना है। पहले 15 को डिवाइड करेंगे ना भाई, पहले 15 को डिवाइड करेंगे, 15 को डिवाइड करेंगे तो आप ऐसे लिखेंगे 2 7 हो जाएगा 14, माइनस करने पे 1 आंसर आएगा, लेकिन ये तो माइनस 15 है तो बनेगा माइनस का 1 मोड 2। यस और नो, माइनस का 1 मोड 2, दोनों को ऐड कर देंगे, ऐड करने पे आंसर 1 आएगा। 2 और 1 को मतलब ऐड नहीं करेंगे, न्यूमेरिकल वैल्यू को माइनस करेंगे, ठीक है, न्यूमेरिकल वैल्यू 2 और 1 को माइनस करेंगे तो 1 आंसर आएगा, तो 1 इस क्वेश्चन का आंसर आ गया। आगे बढ़ेंगे, फोर्थ पार्ट करेंगे, ठीक है भाई, आगे बढ़ेंगे, फोर्थ पार्ट करेंगे। फोर्थ है 4 मोड 9, क्या है भैया 4 मोड 9, 4 मोड 9। मेरे दोस्तों 4 तो ऑलरेडी छोटा नंबर है तो 4 ही रिमाइंडर होगा। फिर भी अगर आपको बेसिक चाहिए तो 9 को 0 से मल्टीप्लाई करेंगे, 9 0 जा 0, माइनस करने पे 4 ही रिमाइंडर आएगा। तो ये 4 के 4 पार्ट्स हमने आपको करवा दिए हैं, शानदार जानदार। मैं आपको दोबारा बोल रहा हूं कि अगर आपने हमारा बेसिक कंसेप्ट का वीडियो नहीं देखा तो ये वाला वीडियो आपको समझ नहीं आने वाला मेरे दोस्तों, नहीं आने वाला, नहीं आने वाला, नहीं आने वाला। तो पहले जाकर के बेसिक कंसेप्ट का वीडियो देख लो, उसके बाद ये वाली एक्सरसाइज की वीडियो देख लेना, शानदार जानदार तरीके से आपको समझ आ जाएगा, ठीक है।
आगे बढ़ेंगे, सेकंड ये वाला हो गया ना, सेकंड क्वेश्चन करेंगे। तो सेकंड क्वेश्चन कहते हैं आपको, सेकंड क्वेश्चन में आपको बताना है 512 का मल्टीप्लाई करें अगर हम 319 के साथ में, ठीक है, 512 और 319 के मल्टीप्लीकेशन का अगर मोड 6 करें तो आंसर क्या आएगा। अरे क्वेश्चन है क्या कोई, ये क्या ये कोई क्वेश्चन है? दोनों को आप मल्टीप्लाई तो कर नहीं सकते यार, इतनी बड़ी मल्टीप्लीकेशन है, मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, दोनों का कभी मल्टीप्लाई नहीं करेंगे हम, इन दोनों को सेपरेट सेपरेट मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, इन दोनों वैल्यू को सेपरेट सेपरेट मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे लिख देंगे 512, 512 के बराबर में तीन लाइन है यानी कि कॉन्ग्रुएंस, तो 512, फिर यहाँ पे इसका रिमाइंडर और यहाँ पे मोड 6, ठीक है, यहाँ पे रिमाइंडर मोड 6, फिर यहाँ पे लिख देंगे 319, 319 के बराबर में इसका रिमाइंडर और यहाँ पे मोड 6, ठीक है ना। रिमाइंडर पता करना है, घबराना नहीं है आपको। 512 को 6 के टेबल पे डिवाइड करना है, तो भाई 6 को अगर आप कितने से डिवाइड करें, 6 8 जा 48 और 6 9 जा 54, तो 6 8 जा करेंगे 48, ठीक है ना, 6 8 जा 48, यहाँ पे 32 आ गया, ठीक है, 2 को कैरी लेने पे 32 आ गया, और फिर 6 को 5 से करा 3 0 30, माइनस करा तो यहाँ पे 2 आंसर आया। तो रिमाइंडर जो है 512 का रिमाइंडर जो है ये 2 है, ये इक्वेशन नंबर 1 है। फिर 319 है, अरे 319 है मेरे दोस्तों, 319 को अगर 6 पे डिवाइड करेंगे तो 6 5 जा हो जाएगा 30, माइनस करने पे 19 बनेगा, 6 3 जा करने पे 18 आएगा, माइनस करने पे 1 आंसर आएगा, तो यहाँ पे रिमाइंडर 1 है, ठीक है भाई। एक पे रिमाइंडर 2 है, दूसरे पे रिमाइंडर 1 है, दोनों को मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई कर दो। अरे दोनों का मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई कर दो, मल्टीप्लाई 1 एंड 2। भाई क्वेश्चन कहता है मल्टीप्लाई करिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए, 1 एंड 2 का मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो यहाँ पे बनेगा 512 मल्टीप्लाई बाय 319, ठीक है, 512 मल्टीप्लाई बाय 319, ये वाली वैल्यू कॉन्ग्रुएंट रहेगी किसके, इनके रिमाइंडर के, 2 मल्टीप्लाई बाय 1 मोड 6 के, ठीक है, 2 मल्टीप्लाई बाय 1 मोड 6। यहाँ पे आप आंसर लिखोगे 2 आंसर आएगा, 2 को 1 से मल्टीप्लाई करा 2 आ गया, तो 2 मोड 6 आ गया, ठीक है, कितना आ गया, 2 मोड 6 आ गया। तो लास्ट में आप नोट कर दोगे सो हमें पता चला 2 ही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। तो सो हमें पता चला 512 मल्टीप्लाई बाय 319 मोड 6 जो है, इसको एग्जाम में ऐसे ही लिखेंगे, ठीक है। ये वाली कंप्लीट वैल्यू जो है क्या है, तो ये वाली कंप्लीट वैल्यू जो है कुल मिलाकर के 2 है। आपके टीचर आपको ऐसे ही लिखने के नंबर देंगे, ऐसे ही लिखना पड़ेगा। कहानी आसान है, डिवाइड करो रिमाइंडर बताओ, <clears throat> डिवाइड करो रिमाइंडर बताओ, डिवाइड करो रिमाइंडर बताओ, डिवाइड करो रिमाइंडर बताओ, डिवाइड कर दिया रिमाइंडर बता दिया, मल्टीप्लाई करके बता दिया, 2 आंसर है, खेल खत्म हो गया। आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना, आगे बढ़ेंगे तेजी में एकदम फटाफट। क्वेश्चन नंबर 2 हो गया ना, ये क्वेश्चन नंबर 3 करेंगे।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री करेंगे तो क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है 481 है, ठीक है, 481 के एडिशन में 392 है और इसके एडिशन में 604 है और इसके एडिशन में 937 है। इन सभी वैल्यू को आप डिवाइड करो 8 के टेबल पे और रिमाइंडर बताओ। तो 8 के टेबल पे डिवाइड करना है तो मोड 8 आ गया। 8 के टेबल पे डिवाइड करके बताना है रिमाइंडर कितना है, तो ऐसे ही अपन इसको नोट करेंगे, ठीक है, ऐसे ही नोट किया जाएगा। तो 481 यहाँ पे पहले मैं नोट कर देता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे नोट करा है ना, 481 का रिमाइंडर, फिर 392 का रिमाइंडर, फिर 604 का रिमाइंडर और फिर 937 का रिमाइंडर, ठीक है, चारों का रिमाइंडर यहाँ पे नोट करेंगे। और यहाँ पे ऐसे मोड 8 आएगा, यहाँ पर भी मोड 8 आएगा, यहाँ पर भी मोड 8 आएगा और यहाँ पर भी मोड 8 आएगा, ठीक है। अब इन सबके हमें रिमाइंडर नोट करने हैं मेरे दोस्तों, तो आइए करते हैं। सिक्स एट जा फोर्टी एट होता है ना, सिक्स एट जा फोर्टी एट, फोर्टी एट का मतलब है वन रिमाइंडर आ गया। यहाँ पे थ्री नाइन टू है तो एट फोर जा थर्टी टू होता है, एट फोर जा थर्टी टू होता है, एट फोर जा थर्टी टू, थर्टी नाइन में थर्टी टू माइनस करेंगे, थर्टी नाइन में थर्टी टू माइनस करेंगे सेवन आएगा। सेवेंटी टू का मतलब है कंप्लीट वैल्यू आ गया, तो कंप्लीट का मतलब है जीरो रिमाइंडर। छह सौ चार है, छह सौ चार में सिक्सटी एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, फोर्टी फोर आ गया, फोर्टी फोर का मतलब है फोर रिमाइंडर आ गया। नाइन थर्टी सेवन है तो एट वन जा एट आ गया, नाइन थर्टी सेवन है तो एट वन जा एट आ गया, थर्टीन आ गया, थर्टीन का मतलब है दोबारा ही एट वन जा एट आ गया, फिफ्टी सेवन आ गया, फिफ्टी सेवन का मतलब दोबारा वन रिमाइंडर आ गया, ठीक है। ये इनके रिमाइंडर वैल्यू है। ये पहली इक्वेशन है, ये दूसरी इक्वेशन है, ये तीसरी इक्वेशन है और ये चौथी इक्वेशन है। सबको हमें ऐड करना है, है ना, सबको हमें ऐड करना है। तो एडिंग ऑल इक्वेशंस, ठीक है, एडिंग ऑल इक्वेशन, सभी इक्वेशंस को ऐड करेंगे। तो पहले है 481, 481 में ऐड करेंगे, 392 में ऐड करेंगे, 604 के एडिशन में 937। ये चारों की चारों वैल्यू कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगी इनके रिमाइंडर के। तो वन में एडिंग करना है, जीरो में एडिंग करना है, फोर में एडिंग करना है, वन, और इसके साथ में लिख देना है मोड ऑफ एट, ठीक है भाई। साथ में क्या लिख देना है, मोड ऑफ एट। एडिंग करो इसको, आप कहेंगे सर एडिंग करने पे वैल्यू सिक्स आ गई, तो सिक्स मोड एट हो गया, ये तो कितना हो गया जी, ये वाला आंसर सिक्स मोड एट हो गया, सिक्स करेक्ट आंसर है। सिक्स आगे तो डिवाइड होगा नहीं, एट से छोटा वैल्यू है तो सिक्स इसका आंसर है। तो आप यहाँ पे लिख देंगे सो, आपको पता चल गया, ठीक है, आपको पता चल गया कि जो रिमाइंडर है वो क्या है। सो रिमाइंडर is, remainder कितना है, तो रिमाइंडर सिक्स है, ठीक है भाई। रिमाइंडर कितना है मेरे दोस्तों, रिमाइंडर वैल्यू सिक्स है। बोर्ड हमारा कंप्लीट भर चुका है, एक बार आप इसको समझ लो, नोटिंग कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं।
आइए भाई फटाफट तेजी में फोर्थ क्वेश्चन करेंगे जो आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन करेंगे तो फोर्थ क्वेश्चन कहता है रिमाइंडर बताइए, रिमाइंडर बताइए भैया, Modulo Arithmetic है ही रिमाइंडर का, तो रिमाइंडर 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 बताना है आपको। तो फोर्थ क्वेश्चन कहता है कि अगर आप 512 के मल्टीप्लीकेशन को 398 के मल्टीप्लीकेशन को 114 के मल्टीप्लीकेशन को 756, इन सभी की सभी वैल्यू के मल्टीप्लीकेशन को अगर आप 5 के टेबल पे डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर कितना आएगा? 5 के टेबल पे डिवाइड करने पे रिमाइंडर कितना आएगा? तो आइए पहले इनको सेपरेट सेपरेट नोट करते हैं, ठीक है। सॉल्यूशन में आप नोट करेंगे 512, 512 का रिमाइंडर 2 होगा तो 2 मोड 5 आ जाएगा, ठीक है। 398 है, 398 का रिमाइंडर 3 होगा तो 3 मोड 5 आ जाएगा। 114 है, 114 का 4 रिमाइंडर 4 होगा तो 4 मोड 5। 756 है, इसका रिमाइंडर 1 होगा तो 1 मोड 5, ठीक है। अभी कितना 1 मोड 5। इक्वेशन 1 है, इक्वेशन 2 है, इक्वेशन 3 है, इक्वेशन 4 है, चारों की चारों इक्वेशन को मल्टीप्लाई करना है मेरे दोस्तों, एडिंग नहीं करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो मल्टीप्लाई ऑल इक्वेशन, सबको मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो 512 का मल्टीप्लाई हो जाएगा 398 में मल्टीप्लाई होगा 114 में मल्टीप्लाई होगा 756 में, कॉन्ग्रुएंट रहेगा। किसके कॉन्ग्रुएंट रहेगा? रिमाइंडर के। तो 2 का मल्टीप्लाई करेंगे 4 से, 4 का मल्टीप्लाई 3 से, 3 का मल्टीप्लाई 1 से, और यहाँ पे आएगा मोड 5। भाई इतना मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना, 4 3 ज़ा 12, ठीक है ना, 4 3 ज़ा 12, 2 ज़ा 24, तो ये बन गया है 24 मोड 5। भाई 24 मोड 5 का मतलब है आंसर बनेगा 4 मोड 5। कितना बनेगा? 4 मोड 5 बनेगा, तो आंसर आएगा 4। यानी कि इन सभी मल्टीप्लीकेशन को 5 के टेबल पे डिवाइड करेंगे तो 4 आंसर आएगा। तो आप यहाँ पे ऐसा नोट कर दो, ठीक है, एग्जाम में ऐसा नोट कर देंगे। सो हमें पता चला है कि जो रिमाइंडर है, ठीक है, हमें पता चला है रिमाइंडर वैल्यू कितनी है, रिमाइंडर वैल्यू 4 है। पता चला है करके गाना भी है ना, वो पता चला है कौन सा नशा करता है, नशा कर लो पढ़ने का, ठीक है ना, नशा कर लो पढ़ने का। फिर आप गाना बोलो, पता चला है पढ़ने का नशा करता है, हाई फाई अपने नंबर लेके आता है। सो आज की वीडियो में इतना ही गाइस, उम्मीद करता हूँ कहानी आपको समझ आई है। अगर आप मेरी गाइडेंस में पेड बैच में पढ़ना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप आ सकते हैं, अदरवाइज यूट्यूब के ऊपर हम आपको एम एल भार्गव भी करवा रहे हैं, एम एल अग्रवाल भी करवा रहे हैं। ये वाला वीडियो एम एल भार्गव का था, अगर एम एल अग्रवाल देखना है तो जरा एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लो, या फिर एक बार आप हमारा चैनल विजिट कर लो, आपको एम एल अग्रवाल का भी वीडियो देखने को मिलेगा। आज के लिए इतना ही, मुलाकात करेंगे आपसे अगली वीडियो में।